नमिश्कार मेरचा सिंग स्वागित करती हूँ हमारे खास कारिक्रम आज की राशी फल में आज बताएंगे कि आपका दिन कैसा बीतने वाला है पूरे दिन आपको किन-किन संगहशों से गुजरना पड़ेगा साथी किन उपायों को करके आप परिशानियों जे चुटकारा पा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये खास रो आज का राशी फल मेश राशी जादा खर्च करने से बचे अनिथा बजट बिगड सकता है व्यापार में अपेक्ष धन लाब ना होने से मन उदास रहीगा कर्ज लिने के प्रयास में वेद्न आ सकता है उपाय गजेंद्र मोक्ष का पाट करे व्रिशब राशे रुका हुआ धन मिलने से किसी व्यापारिक अनुबंध की होने से लाब का अच्छा असर हाथ लग सकता है सामाजिक कार्यों पर धन खर्च होगा व्यापार में पिता का सहयोग वसानित्य प्राप्त होगा उपाय माता लक्ष्मी को खीर का भूग कर्ग राशे धन के अभाव में किसी मांगलिक कारिक्रम में रंग में भंग पड़ जाएगा। उपाई माता अत्वा किसी वरिष्ट इस्त्री को वस्त्र दान करे। सिंग राशे किसी अधूरी पड़े महत्वपूर्ण कारे में सपलता मिलेगी वर रत्न आभूशन प्राप्त होंगे रुका हुआ धन मिलेगा। उपाई बंदरों को भुने हुए चने खिलाए। कन्या राशी व्यावसाइक समझोते में लाब हुगा, समपत्ती का लाब मिलेगा, समय के सदुपयोग से कारेविवस्था में लाब हुगा। उपाई दही से भगवान शिव का अभिशेक करे। तुला राशी दिन की शिर्वात कुछ शुप समाचार के साथ होगी, धन प्राप्त होगा, व्यापार में लगन एवं धैरे के साथ कारी करे। उपाई भगवान शिव की आरादना करे एवं गन्ने का रस अर्पित करे। व्रिशिक राशी व्यापार में नए सयोगी लापकारी सिध्ध होंगे, किसी व्यापारिक योजना के सफल होने से भविश्य में अच्छा धन प्राप्त होगा, प्रेम प्रसंग में धन एवं उपहारों की बढ़सात होनी वाली है, उपाई सौफ और मिश्री अपने पास रखें। धनू राशी बदत मिल जाएगी, उपाई सूर्य भगवान की आराधना करें। कुम्ब राशी कारोबार में इंकम बढ़ानी का प्रयाज सफल होगा, सटा लोटरी से धनलाम होगा, संतान के सयोग से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी। उपाई, मगवान शिव को दू देवं शक्कर अर्पित करें। जाहिर है आज के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राशी फल में विश्वास रखते ही और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी सावित होती है। ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शो लेकर आते ही ताकि वो अपनी दन्चारिया को जान सकें। खेर आज के राशी फल में बस इतना ही देश दुनिया की तवाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहे हैं सीन्यूस भारत के साथ। हर खबर आपके साथ आपके हाथ।